नमस्कार, प्रादेशिक समाचार के साथ मैं दिनेश कुमार सिंह। चुनाव आयोग ने आज सभी राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को निर्देश दिया है कि वे अपने हल्फनामे में शामिल होने वाले इच्छुक उम्मीदवारों को समयबद्ध तरीके से बकाया नहीं होने का प्रमाण पत्र जारी करना सुनिश्चित करें। सभी राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों के मुख्य सचिवों को लिखे पत्र में चुनाव आयोग ने सभी उम्मीदवारों के लिए एक शपथ पत्र के साथ नामांकन पत्र दाखिल करने के महत्व पर ज़ोर दिया। चुनाव आयोग ने आगे कहा कि यदि उम्मीदवार नो ड्यूज सर्टिफिकेट प्रदान करने में विफल रहता है तो यह नामांकन की जाँच के समय उनकी उम्मीदवारी के खिलाफ जाएगा। विदेश मंत्रालय ने भारतीय नागरिकों से ईरान और इसराइल की यात्रा करते समय सतर्क रहने और भारतीय दूतावास के साथ संपर्क में रहने को कहा है। ईरान और इसराइल की यात्रा परामर्श के बारे में एक सवाल पर विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने कहा कि दोनों देशों ने कई दिनों से अपने हवाई क्षेत्र अब खोल दिए हैं। उन्होंने कहा कि भारतीय क्षेत्र में, भारत क्षेत्र में स्थिति पर बारीकी से नज़र रखे हुए हैं। रिज़र्व बैंक ने तीन सहकारी बैंकों पर नियमों के पालन न करने के कारण आर्थिक दंड लगाया है। रिज़र्व बैंक द्वारा जारी प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार सोलापुर स्थित लोक मंगल कोऑपरेटिव बैंक पर उपभोक्ताओं के केवाईसी नियमों का पालन न करने के कारण पाँच लाख रुपए का दंड लगाया गया है। मुंबई स्थित सतारा सहकारी बैंक लिमिटेड पर पूंजी पर्याप्तता मानदंडों को पूरा न करने के लिए दो लाख रुपए का अर्थदंड लगाया गया है। उदगीर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक पर वैधानिक नियमों के उल्लंघन के कारण एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। रिज़र्व बैंक ने स्पष्ट किया कि वैधानिक नियमों के अनुपालन में कमी के कारण इन बैंकों पर कार्रवाई की गई है। आज विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस है। यह दिवस प्रेस की स्वतंत्रता के महत्व के बारे में जागरूकता के लिए मनाया जाता है। इस वर्ष विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस की थीम है, वैश्विक पर्यावरणीय संकट के दौर में प्रेस और पत्रकारिता का दायित्व। मुख्यमंत्री पेमा खांडू, उप मुख्यमंत्री चाउना मेन और अरुणाचल प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष पी डी सोना ने अपने सोशल मीडिया पोस्ट में विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस की बधाई देते हुए कहा है कि समाज को विभिन्न विषयों में जागरूक करने, उन्हें सही सूचनाएँ प्रदान करने और लोकतंत्र को मज़बूत करने के लिए अपने अधिकारों का उपयोग करने का आह्वान किया है। राज्यपाल lieutenant general retired K T Parnaik ने आज राजभवन ईटानगर में Indian Red Cross Society of Arunachal Pradesh state branch के वॉलंटियर्स के साथ संवाद किया। उन्होंने संगठन में युवाओं की अधिक भागीदारी पर ज़ोर दिया। राज्यपाल ने प्रदेश में फ़र्स्ट एड, प्राकृतिक आपदा, स्वास्थ्य, स्वच्छता और रक्तदान सहित विभिन्न महत्वपूर्ण विषयों पर जागरूकता अभियान चलाने पर भी ज़ोर दिया। राज्यपाल Indian Red Cross Society of Arunachal Pradesh state branch के पदेन अध्यक्ष हैं और उन्होंने विभिन्न समुदाय को ज़रूरी सहायता का आह्वान किया। North East United football club ने इंडियन सुपर लीग के लिए अरुणाचल प्रदेश फुटबॉल एसोसिएशन के सहयोग से अंडर 17 एंड रिज़र्व टीम के लिए आज से ईटानगर राजधानी क्षेत्र के राजीव गांधी स्टेडियम नाहरलगुन में तीन दिन का ट्रायल शुरू किया। पहले दिन राज्य स्तरीय अंडर 17 ट्रायल में प्रदेश के 416 खिलाड़ियों ने रजिस्ट्रेशन कराया। North East United football club के यूथ टीम के कोच अमोघ एडगे ने बताया कि विभिन्न स्थानों पर ट्रायल चल रहा है। उन्होंने कहा कि क्लब तकनीकी रूप से मज़बूत और प्रतिभाशाली खिलाड़ियों के चयन के लिए ट्रायल कर रही है। श्री एडगे ने ईटानगर में पाँच अप्रैल तक चलने वाले अंडर 17 ट्रायल में राज्य भर से खिलाड़ियों की बड़ी संख्या में भागीदारी पर खुशी का इजहार किया। भारतीय मौसम विभाग ने पूर्वोत्तर राज्यों में रविवार और सोमवार को गरज के साथ भारी वर्षा का अनुमान व्यक्त किया है। मौसम विज्ञान केंद्र की ईटानगर इकाई ने ईटानगर और नाहरलगुन क्षेत्र में अगले 24 घंटों में आंशिक रूप से बादल छाए रहने और गरज के साथ हल्की वर्षा का अनुमान जताया है। राजधानी क्षेत्र ईटानगर में आज अधिकतम तापमान तीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान उन्नीस दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। अरुणाचल प्रदेश पुलिस के विशेष जाँच दल एसआईसी ने बुधवार को सियांग ज़िले में प्राइमरी टीचर्स और एमटीएस के पदों पर गैरकानूनी नियुक्ति के आरोप में रिटायर्ड डीडीएससी तालेम जामो को गिरफ़्तार कर लिया। गौरतलब है कि उनके खिलाफ ताजिंग सारो जामो द्वारा शिकायत दर्ज कराई गई थी और एसआईसी ने दस्तावेजों की जाँच, नियुक्ति पाने वाले कर्मियों से पूछताछ और अन्य तकनीकी जाँच पड़ताल के बाद उन्हें गिरफ़्तार किया। अपर सियांग ज़िले के कृषि विज्ञान केंद्र गेकू में किसानों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए सब्जियों की खेती पर एक दिन का प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस अवसर पर उन्हें कम लागत में अधिक उत्पादन के लिए हाई क्वालिटी वेजिटेबल सेपलिंग्स और बीज वितरित किए गए। दो पंचायत लेवल फेडरेशन और 11 स्व सहायता समूहों के कुल 90 सदस्यों को कृषि उपकरण और ग्रीन नेट हाउस संबंधी सामग्री प्रदान की गई। अरुणाचल बाप्टिस्ट चर्च काउंसिल का सोलहवां वार्षिक सम्मेलन आज से गालो बाप्टिस्ट चर्च लेखी हापा नाहरलगुन में शुरू हुआ। इसी के साथ समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।